इस निदी कुपता, आप मुझे अनकाडमी पे फॉलो कर सकते हैं, मैं अनकाडमी पे एजुकीटर हूँ, इस लेसन में मैं आपको डाटा स्टक्चर से लिलेटेड लिंक लिस्ट के बारे में बताऊंगी, कि लिंक लिस्ट क्या होती है, लिंक लिस्ट को कैसे मैमरी के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे मैमरी के अंदर रिप्रेजेंट होती हैं, यह सारा डिसकस हम इस लेसन के अंदर करेंगे, तो चलिए देखते हैं, फर्स्टी समझते हैं, लिंक लिस्ट क्या होती है, और कैसे उसको रिप्रेजेंट करते हैं, लिंक लिस्ट, प्लीज लेसन जो लिस्ट लिंग्ड हो एक दूसरे से, means connected, linked, मतलब कोई वायर लिंग के थ्रू connected हो, तो list है एक हमारे पास, कोई भी list दी गई है, और वो क्या है, link है, एक दूसरे से क्या है, वो link है, तो वो क्या कहलाती है, link list कहती है, क्या लाती है, तो कड़ते हैं, a link list is one way list, एक क्या है, one way, मतलब एक direction में हम इसके अंदर जा सकते हैं, तो one way list है, ठीक है, link list क्या है, एक one way list है, it is a linear collection of data elements, linear collection क्या है, data elements का क्या है, linear collection है, उसको क्या कहते हैं, notes कहते हैं, तो क्या कहते हैं, notes कहते हैं, जो linear collection, जो data elements होते हैं, उनको क्या कहते है, nodes कहते है ठीक है, where the linear order is given by means of pointer ठीक है, each node divided into two parts एक node कितने parts में divide होता है, two parts में divide होता है the first part contain the information of the element first part में क्या contain होता है, information होती है element की ठीक है, कि हमारा data क्या है and the second part called the link field second part में क्या होता है, link field होता है जो की next pointer को contain करता है, next pointer के address को contain करता है दुबारा देख लीजिए एक बाग, link list क्या होता है एक तो link डेजो list वो link list के लाती है link list क्या होती है, one way list होती है ठीक है, two direction में उसके अंदर work नहीं कर सकते है, only one way ठीक है, it is a linear collection होता है, data elements को जिसको क्या कहते है, nodes कहते है और इसको pointer से show करते है, each node, एक node किसमें divided होता है, two parts में divided होता है एक node, two parts में divided होता है first part क्या contain करता है, elements की information contain करता है और second part क्या contain करता है, वो क्या करता है, उसमें किसका address होता है next, next node का address होता है तो second part call the link field, क्या कहते है, उसको link field कहते है और क्या होता है, यह next pointer field कहते है यह क्या contain करता है, address of the next field इंदर एड्रस करता है next node यह next field का address contain करता है उसको क्या कहता है second part को link field यह note point ठीक है चलो इस बात को एक बाद देख लेते हैं कि कैसे होती है एक बाद link list देखो यह मैंने एक link list दे रखी है क्या हो गएन सारे notes होगए तो हम पहली बत क्या कहना चाहरी थी पहले पहले पास कर रहा है वनже लिस्टर देखों यह वन वे हैं थाएक फोलंगत बैस सारत्र आफिक ही एक दिक मैंना दूसरे पोइंट था ढूंड दूसर होले इनको क्या क्या करते है यह क्या है यह एक node है यह एक node है ऩिक है उसके बाद क्या होता है नोट किस में डिवाइड होते हैं two parts में डिवाइड होते हैं तो first part क्या contain करता है information of the element तो first part क्या contain करता है देखो two parts में divide है node first और ये second first और second तो first part क्या contain करता है data elements यां की information जो हमारा पास data है उसकी information को क्या करता है contain करता है और second part क्या contain करता है second part contain करता है जो भी हमारा next node है उसका address उसका क्या address वो क्या contain करता है second part clear है यह nodes कहलाते हैं सारे यह nodes है nodes कितने टाइपस दो टाइपस में पार्ट में डिवाइड होते हैं first और यह second first part contain करता है data elements की information को contain करता है और second part क्या contain करता है address of the next node next node के address को contain करता है ठीक है यह हमारा link list का representation है ठीक है यह कर चुक है हम discuss अब आगे देखिए a link list is a sequence of data structure which are connected to the together via links यह किसके through connected होते हैं links के through यह link है इसके through क्या होते हैं यह connected होते हैं तो यह sequential है और किसके through connected होते हैं links के through connected होते हैं ठीक है उसके पाद link list is the sequence of link which contain item वो क्या contain करता है item contain करता है each link contain a connection of two another links एक link क्या contain करता है connection of two जाता है एक link होता है एक link क्या होता है दो से connected होता है sorry ठीक है link list is the second most used data structure after array के बाद सबसे ज्यादा use में आने वाला data structure क्या है link list है clear है will хочу is connect Connected होता है notes किस से connected होता है while links connected होते एक दूसरे से और यह सबसे ज्यादा काम में आने वाला array के बाद link List अब इसके अंदर कहके term means used लेते हैं फिर्स एक terms हमें use लेते हैं फिर्स्स थेखते हैem text क्या है link we choose this link each link of linklist can store data called a element वो क्या इसके लगाती है link एक हर लिंक क्या है एक डेटा को कलेक्ट करता है और उसको क्या करते है एलिमेंट करते है next each link of the link links contain a link to the next link called next next क्या हो गया अगले का जो हमने pointer लिया है यह क्या है next क्या है कैसे जो जिस अगले notes का address होता है यह note के क्या है next ठीक है यह क्या करता है link और यह क्या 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 है next क्योंकि यह इसका address ने ठीक है उसके अधर link list यह जो link list बता है link list contain a connection link to the first link called first ठीक है clear है links next and link list connected होती है link list में one way list होती है और इसमें क्याок होता है data elements होते हैं जिनको क्या काते हैं nodes कि हमेश टू parts में divide होता है notes हमारा first पार्ट क्या होता है first part में होता है मारत इंफिर में second part में होता है हमारा address of next node यह चीज हमें बहुत अच्छे साने चाहिए यह चीज हमेशा link list का जो representation अच्छे साना चाहिए second part क्या content करता है address of the next node ठीक है उसके बाद link list क्या होती है sequential होती है अच्छे से और सबसे यूज में आने वाला address structure है आरे के बाद यूज में आता है ठीक है यह आपको पहले बता चुकिए एक बर और देख लिए यह हमारे notes होते हैं यह notes है हमारे सारे notes है first वाला जो node होता है वह starting node यह head note कहते है first node है वह क्या होता है starting ahead इसके अंदर हमारे data नहीं होता है कोई भी data element की information नहीं होती है इसके अंदर सीधे next node का क्या होता है address होता है इसके अंदर सीधे क्या होता है next node का address होता है ठीक है second node second node two type में divided है एक तो data item और एक next तो इसमें तो data आएगा हमारा data elements की information आगी और इसके अंदर क्या आएगा इसके अंदर इसका address next node का address आता है ठीक है यह हमारा link हो गया लिंक हो गया यह यह क्या है link है एक दूसर से connected है तो यह links है ठीक है node हमेशा data item हो गया है और यह next pointer है और इसके पॉंचर किसकी value लेता है धे उसके ठीक है इसका address इसके अंदर आ रहा है ठीक है यह connected कैसे है ऐसे तो इसका address है वो इसके अंदर से ठीक है अब देख लेते हैं, एक वर मैमरी में कैसे रीप्रेजेंट करते हैं लिघ लिइस्ट को, ठीक है हमें देखो यह मैमरी में देखो कैसे रीप्रेजेंट होती है यह तो हमारा address यह क्या है? यह क्या है? data item data item मतलब data elements हमारी और यह है next pointer ठीक है तो first हमारा node है उसमें क्या है वैल्यू डेटाइटम क्या है एच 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 ठीक है और इसके अंधर क्या है सिट्वेंशन नहीं चलता है कि फ़स्ट में लिखा है तो यह यह आएगा ठीक है, first हमारा note किस से start हो रहा है, two से, two जिसके अंदर हमारे data item नहीं हो, हाँ ना, ठीक है, two से start हो रहा है, ठीक है, अब देखो, two का है, प्रेले यह देखे, तो देखो, head note का हमारा होता है, first note, क्या है ? head हमारा क्या हो ? starting note कोंसा है ? head note इसके अंदर noach item नहीं है तो यह head node हो गया, जिसमें किसकी value है 2 2 हमारा next pointer क्या है ? 2 है देखो, first हमारा node है head node 2 है 2 कहां पे इसमें डेखो address के अंदर 2 का है ? यह रा 2 2 का अंदर data item क्या है ? xs x 2 के अंदर data item आ गया xx ठीक है और उसके अंदर जो next pointer की value का है 4 next pointer की value का हो गई ठीक है अब हम जाएंगे कहा 4 पे 4 देखो हमारा क्या है यह रहा 4 4 में क्या क्या है y y y 4 में y y आ गया ठीक है और next pointer की value का है 4 के 8 ठीक है अगली इस तरीके से बनेगा जो मैंने बनाया नहीं क्योंकि पूरे space में नहीं आ पा रहा था तो मैं और बताती हूं देखो 8 8 का है हमारा यह रहा ठीक है 8 का data item की value का है यह और next pointer की value का है 5 ठीक है तो अब किस पर जाएंगे 5 पर जाएगा हमारा तो 5 हो गया यह ठीक है 5 का data item की value क्या है यह और next pointer की पॉइंटर की यह रहा है तो अब हम जाएंगे 1 पे 1 पे की आगया data item क्या हो गया यह रहा ठीक है और next में क्या है नल तो जो हमारा हमेशे होगा हमेशन नल होगा हमेशन न नील होगा हमेशे यह और last pointer होता है हमेश we तो यह हमने तू इसके अंदर फिल करेंगे अब यह तू का अड्रस चेक करेंगे कहा है तो कि यह अगले पॉइंटर की वैल्यू होती है अपको पता ही यह क्या होती है next note का address होता है next note क्या है? 2 2 पे देखेंगे तो यह आ गया next note इस 2 पे क्या है data item? xxx क्या है? xxx जो हमने इसके अंदर फिल कर दिये और इसका next pointer क्या है? 4 4 हमारा इसका next pointer हो गया तो अब नेक्स किस note का होगा इसके अंदर address 4 है अब हम कौन से पे जाएंगे? कौन से address पे जाएंगे? 4 पे जाएंगे 4 पे जाएंगे 4 पे जाएंगे तो उसकी data item क्या है? y y y data item हो गया y y y ठीक है? next pointer क्या value क्या है? 8 तो उसकी हो गई 8 अब किस पे जाएंगे? 8 पे जाएंगे तो 1 पर डिटा इटम यह और next के value के नल यानि नल आ गई इसका मतलब यह क्या हो गया end point हो गया यानि कि हमारा last node आई नल value आ गई इसका मतलब यह last node क्लियर है कि link list को कैसे रीप्रेजेंट करते हैं memory के अंदर memory के अंदर link list ऐसे represent होती है वैस्ते चाहिए आपको ऐसे represent कर सकते है इसको लेकिन memory के अंदर वह ऐसे represent होती है address दिया होता है data item दिया होता है next होता है ठीक है और वह इस तरीके से connected यह है उसके अंदर यह diagram नहीं बना होता है memory के अंदर इस तरीके से बनी होती है इस ही में देख रहा है ना को connection देख रहा है को 5 note यह रहा और उसके अंदर 1 फिर 1 के ओपर यह connected तब एक दूसरे connected हो गए ना जो next note उसे connected है इस तरीके से connected होती है clear है आपको लेख लिए इसकी definition के लिए रहा है कि क्या है English मज में आया होगा उसके बाद कैसे कैसे डिवाइड होती है कि दो इसके अंदर होता है एक तो first में data elements होता है next next pointer होता है next pointer क्या value लेता है अगले अगले note का address लेता है next pointer ठीक है देख उसमें address था 4 यह क्या था अगले note का था 4 इसमें check किया address तो वह हमने इसकी value फोट किया ठीक है clear है भोपिया आपको clear होगा सारा link list का representation मैंने यह बहुत important चीज है यह हमें समझ आगे तो हम पूरी algo बना सकेंगी easily पर यह चीज हमें समझ आना बहुत ज़रूरी नहीं तो यह algo क्या हो जाती tough हो जाती है इसको बनाना ठीक है clear है चलिए और भी हम आगे discuss करेंगे link list क बारे में थैंक यू बाबाए